सो हेलो गाइस, आज हमारे पास में Vivo V forty E five G smartphone और इस वाले फोन में काफी कमाल के फीचर्स मिल जाते हैं।
गाइस इस वाले फ़ोन का आप ना ऐसा डबल टैप करेंगे तो फ़ोन बंद हो जाएगा, डबल टैप करते ही चालू हो जाएगा। और यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन का ऐसा डबल बार प्रेस करेंगे तो आपका जो कैमरा है वो चालू हो जाता है। आप यहाँ पर एक टाइम में तीन तीन एप्लीकेशन चला सकते हैं। आपको यहाँ पर ए आई वाले फीचर्स मिल जाता है, ए आई इरेजर मिल जाता है। और गाइस इस वाले फोन में किसी की इनकमिंग कॉल आती है और आप अपने फोन को कान के पास में लेके चले जाएंगे तो फोन ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाएगा। और यहाँ पर आपको जो लाइट देखने को मिल रही है कैमरे में वो अभी आप लगा सकते हैं। और इसमें आपको एज लाइटिंग मिल जाती है, डायनेमिक इफेक्ट मिल जाते हैं, फिंगरप्रिंट एनिमेशन, चार्जिंग एनिमेशन, इतने सारे आपको फीचर्स मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं tech to Ehsan channel. So guys पहले फीचर्स की बात कर लेते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे ये वाला आपको मिल जाता है ऑप्शन, इससे आप कोई भी एप्लीकेशन डायरेक्टली ओपन करा सकते हैं। तो इसे मैंने कैसे लगाया हूँ वो आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर सेटिंग पे जाना है और नीचे आने के बाद में आपको एक्सेसिबिलिटी एंड शॉर्टकट वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें आप क्लिक करिएगा। यहाँ पर आपको इजी टच वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आना और इसका आप पर्सनलाइजेशन कर सकते हैं। जैसे कि अभी ये लगा है, आप इसमें ये एस्ट्रोनॉट कर सकते हैं। आप अप्लाई कर लेंगे तो ऊपर साइड में देखो अब जो रोबोट आ चुका है, इसे क्लिक करके आप इतने ऑप्शन लगा सकते हैं। या फिर आप इसे कस्टम करना चाहते हैं, एप्लीकेशन और ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इतने एप्लीकेशन आप फिर इसे टच करने पर ला सकते हैं। देखो ये आ गए। और मैं आपको बता दूं इसमें आप नीचे साइड में भी इसे कस्टम कर सकते हैं, फिर किसमें क्या चीज आना चाहिए वो सारा कुछ आप यहाँ पर सेट कर लेना। नेक्स्ट गाइस आपको ना यहाँ पर गैलरी ओपन करना है और गैलरी ओपन करने के बाद में जैसे कि आपको कोई चीज बैकग्राउंड में रिमूव करना है वो भी आप कर सकते हैं। जैसे कि हमारी ये वाली फोटो है और इसे हमें कोई चीज रिमूव करना है पीछे साइड से, मतलब यहाँ पर से इरेज करना है, वो भी आप कर सकते हैं ए आई की मदद से। यहाँ पर आप एडिट पर क्लिक करिएगा और एडिट पर क्लिक करने के बाद में ये आपको ए आई इरेजर मिल जाता है। देख सकते हैं आप इस तरह से ये काम करता है। आप सर्कल बना के कोई भी चीज को रिमूव कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं। तो इसे गॉट it कर देना। और यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ एक एग्जाम्पल। यहाँ पर देखो ये मैंने इस तरह से ये वायर को रिमूव कर दिया, इरेज कर दिया। अब आप देखेंगे इतने अच्छे से ये काम करता है। आप इसे इस तरह से भी देख सकते हैं। तो ये काफी कमाल का ए आई इरेजर है, आप इसे भी ट्राई करके जरूर से देख लीजिएगा। नेक्स्ट अब गाइस यदि आपकी यहाँ पर कोई प्राइवेट वाली फोटो है उसे आप हाइड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे कि मुझे ये वाली फोटो को हाइड करना है तो मैं यहाँ पर थ्री डॉट में क्लिक करूंगा और यहाँ पर ये हाइड वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें मैं क्लिक कर लूंगा तो ये हाइड हो जाएगी। फिर यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट वगैरह लगाएंगे तब जाके वो हाइड वाली फोटो देखने को मिलेगी। आपको हाइड वाली फोटो देखने के लिए यहाँ पर एल्बम में आके सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखो हाइड फोटोज मिल गया है, ये वाला ऑप्शन पर क्लिक करना। फिर आपने जो भी हाइड करके रखा है फोटो वगैरह वो सारी कुछ यहाँ पर शो करने लगेंगी। तो गाइस इस तरह से आप हाइड कर सकते हैं और आप इसी तरह वीडियो भी हाइड कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं कि आप है ना किसी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं, यहाँ पर वो एप्लीकेशन ना देखें या लॉक करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर अमेज़न हाइड करके रखा है, ये देखो मेरा ये अमेज़न हाइड है। मैं ये दो फिंगर से इस तरह से ऐसा करता हूँ और हाइड वाले एप्लीकेशन आ जाते हैं। तो ये सेटिंग आप कैसे करेंगे, इसके लिए आपको ना यहाँ पर आई मैनेजर ओपन करना है और यहाँ पर यूटिलिटी टूल पर क्लिक कर देना। यहाँ पर ऐप इंक्रिप्शन है, यहाँ पर फिंगरप्रिंट वगैरह डाल लेना आप फर्स्ट टाइम में। इसके बाद में आप किसी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। यहाँ पर देखो ये ऑप्शन आ चुका है। जैसे कि हमने ये गैलरी भी हाइड कर लिया। बट यहाँ पर आपको ये दोनों ऑप्शन को चालू कर लेना है, ये आपको दोनों देखने को मिल रहे हैं, इन दोनों को चालू कर लेना। इसके बाद में फिर हाइड वाले एप्लीकेशन आप इस तरह से ऐसा करेंगे तो फिर आप फिंगरप्रिंट लगाते ही ये वाले जो एप्लीकेशन है वो आ जाएंगे और ये हाइड वाले एप्लीकेशन यहाँ कहीं पर भी नहीं दिखते हैं। नेक्स्ट, अब गाइस आपको ना किसी एप्लीकेशन को लॉक करना है, फिंगरप्रिंट लगाना है तो वो भी आप लगा सकते हैं। आई मैनेजर पे जाना, यूटिलिटी टूल पर ऐप इंक्रिप्शन पे जाना और यहाँ पर आने के बाद में ये ऐप इंक्रिप्शन वाला ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ से आप किसी भी एप्लीकेशन में लॉक लगा सकते हैं, बट आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। ऐप लॉक टाइम देखने को मिल रहा है, ये बीच वाले ऑप्शन को आप क्लिक कर लेना इसमें और इसके बाद में बस आपका काम हो गया। अब आप देखो इसे ओपन करेंगे तो फिंगरप्रिंट लगेगा, तब जाके आपका क्रोम या फिर जो चीज़ आप लॉक करना चाहते हैं वो आपका लॉक हो जाएगा ऐप वगैरह। तो गाइस वीडियो में आप इतनी दूर आ गए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे हंड्रेड के सब्सक्राइबर बहुत जल्दी होने वाले हैं तो एक सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अब आगे अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर सेटिंग पर जाना है और सेटिंग में जाने के बाद ऊपर साइड में आपको ये मिल जाता है डायनेमिक इफेक्ट, जो कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था एम्बिएंट लाइट पे आना। और अब जैसे कि आप म्यूजिक सुन रहे हैं, आप इस म्यूजिक को चालू कर लेना। यहाँ पर आप देखो लाइटिंग बहुत सारी देखने को मिलती है। आपका फोन बंद रहेगा तो इस तरह से ये लाइट देखने को मिलेगी, देख सकते हैं। इसको भी आगे मैं बताऊंगा कैसे मैंने लगाया है। बाकी इसका आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, कलर वगैरह चेंज करना है तो कलर चेंज आप कर सकते हैं। बाकी हम बैक आ जाते हैं और यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे इनकमिंग कॉल आएगी तो इनकमिंग कॉल में ये इस तरह की लाइटिंग देखने को मिलेगी, ये देख सकते हैं आप। बाकी मैं अभी बैक कर देता हूँ। आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन में भी मिल जाता है, यदि कोई की नोटिफिकेशन आई और आप यहाँ पर देखेंगे इस तरह से फिर ये लाइट जलेगी तो ये देखने में अच्छा लगता है नाइट में और आपके दोस्त इसे देख के इंप्रेस जरूर से होने वाले हैं, तो इसे जरूर से लगा लेना। बाकी मैं बैक कर देता हूँ यहाँ पर और आपको यहाँ पर डायनेमिक इफेक्ट में बहुत सारे एनिमेशन मिल जाते हैं, जैसे कि ये फिंगरप्रिंट एनिमेशन, देखो इस तरह का ये एनिमेशन आता है, आप इसे सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका चार्जिंग एनिमेशन मिल जाता है, आप चार्जिंग एनिमेशन लगा सकते हैं, आपको जो भी पसंद है। इसके बाद में आप जो केबल लगाते हैं ना यहाँ पर से, उसे भी आप लगा सकते हैं। बाकी हम बैक आते हैं तो यहाँ पर और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि होम स्क्रीन ट्रांजेक्शन एनिमेशन पर क्लिक करना। अब यहाँ पर देखो ये एनिमेशन, आप कोई एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो किस तरह का एनिमेशन आना चाहिए वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। अब देखो मैंने ये एप्लीकेशन ओपन किया तो यहाँ पर कोई भी एनिमेशन ये हमें देखने को नहीं मिल रहा है। यदि आपको एनिमेशन लगाना है तो आप इसे क्लिक करना और अप्लाई कर लेना। अब इसके बाद में देखो आप कोई एप्लीकेशन ओपन करते हो तो ये एनिमेशन के साथ में आता है, ये देखो ये एनिमेशन आने लगा है। कोई भी एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो इस तरह का एनिमेशन आने वाला है। तो यहाँ से आप अपनी मर्जी चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइस आपको ऐसा प्रेस करके रखना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे वॉलपेपर मिल जाते हैं, आपको जो भी वॉलपेपर यहाँ से रखना है वो चूज कर सकते हैं आप। यहाँ पर देखो इतने सारे वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाएंगे, लाइव वॉलपेपर भी मिलता है, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरह से आप जो भी वॉलपेपर लगाना चाहते हैं वो लगा लेना। मैं अभी ये वाला लगा लेता हूँ। अब अगले फीचर्स की बात करें तो आप देखो आधी स्क्रीन से ऐसा करेंगे तो मेरा कंट्रोल पैनल निकल के आ जाता है। आपको यदि ये वाला कंट्रोल पैनल निकालना है इस तरह से तो वो भी आप निकाल सकते हैं। आपको यहाँ पर इस तरह से ऐसा प्रेस करके रखना है, होम स्क्रीन सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी swipe down on home screen वाली, इसमें क्लिक करना और ये नोटिफिकेशन सेंटर सेट कर लेना। पहले से ग्लोबल सर्च में रहेगा, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन सेंटर में कर लेना है। इसके बाद में फिर आप आधी स्क्रीन से ही कंट्रोल पैनल निकाल सकते हैं।
नेक्स्ट अब गाइस फिर से आपको ऐसा प्रेस करके रखना है, होम स्क्रीन सेटिंग में आना है। यहाँ पर आपको जो गूगल डिस्कवर देखने को मिल रहा है ना, इसे भी बंद कर लेना। ये चालू रहता है तो आप यहाँ पर देखो साइड से इस तरह से गूगल डिस्कवर आता है, आप इसे बंद करके रख लेना। इसे बंद करने के लिए ऐसा प्रेस करना, इसमें जाना और ये जो गूगल डिस्कवर है इसे बंद कर लेना। अब बंद करने के बाद नहीं आने वाला है गूगल डिस्कवर। नेक्स्ट अब गाइस आपको ना एक एप्लीकेशन यहाँ से ओपन कर लेना है और आप ये थ्री फिंगर से ऐसा करेंगे तो ये स्प्लिट स्क्रीन आ जाती है। इसके बाद में आप यूट्यूब या फिर कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। दो दो एप्लीकेशन आपके यहाँ पर ओपन हो जाते हैं। और इसी तरह से आप यहाँ पर साइड स्टेटस बार से दूसरे एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। मतलब तीन तीन एप्लीकेशन आप एक टाइम में ही चला पाएंगे। देखो अब ये देख सकते हैं तीन तीन एप्लीकेशन हमारे ओपन हो चुके हैं। नीचे साइड में यूट्यूब है, यहाँ पर कैलकुलेटर है और ऊपर साइड में मैसेंजर वगैरह चल रहा है। तो इस तरह से आप इसे छोटा बड़ा भी कर पाएंगे। अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। आपको फिर से फोन की सेटिंग में जाना है और सेटिंग में आने के बाद में आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इसमें आइएगा। यहाँ पर आपको मैंने बता दिया कि बहुत सारे वॉलपेपर मिल जाते हैं, बट यहाँ पर देखेंगे काइनेटिक वाले वॉलपेपर मिल जाते हैं, जो कि आप जितना स्टेप चलेंगे उतना ही आपका जो फ्लावर है इस तरह से ये बड़ा होता है। यहाँ पर आपको ये चार हज़ार स्टेप काउंट करने का ऑप्शन मिल जाता है। आप टारगेट अपने हिसाब से गोल सेट कर सकते हैं। यहाँ पर एक और वॉलपेपर मिलता है, ये भी इस तरह से ऐसा ग्लो करता है, तो आप इसे भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ना ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलते हैं, इसमें आप क्लिक करिएगा ए ओ डी में और आप इसे चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में देखो इतने सारे आपको भर भर के ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको नए नए वाले मिलेंगे, बट इनको डाउनलोड करना पड़ेगा, इंटरनेट चालू करके आप डाउनलोड कर लेना। बाकी आपको यहाँ पर एनिमेशन वाले ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलेंगे, या फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाते हैं, जो कि आपका फोन बंद रहेगा तो इस तरह से देखने को मिलेगा। तो इनको भी आप ट्राई करके देख सकते हैं एक एक करके। बाकी नीचे साइड में आप देखेंगे तो बहुत सारे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाते हैं। आप अपना नाम भी लिखना चाहते हैं तो वो आप अपना नाम लिख सकते हैं, इसमें क्लिक करना। अब आप देखेंगे मेरा नाम भी आ चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से। और मैं आपको एक एक करके एग्जाम्पल दूंगा तो बहुत ज़्यादा हमारी बड़ी वीडियो हो जाएगी, लॉन्ग वीडियो हो जाएगी, तो आप यहाँ पर आके खुद ब खुद एक्सप्लोर कर लेना। बहुत सारे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाते हैं। अब गाइस हम एक स्टेप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर कलर एंड स्टाइल वाला ऑप्शन मिल जाता है। मतलब देखो आपका यू आई का कलर है, अभी ऊपर साइड में देखेंगे ब्लू कलर देखने को मिल रहा है। आप इसका कलर चेंज करके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, जैसे कि इसे चालू कर लेना है और मैं इसे ये पर्पल कलर कर लेता हूँ। अब देखो पर्पल कलर का हमारा यू आई हो जाएगा, ये देख सकते हैं पर्पल कलर देखने को मिलने लगा है। इसी तरह हम ग्रीन भी कर सकते हैं। अब ऊपर साइड में देखेंगे ये ग्रीन कलर आ गया है और नीचे साइड में आपको मल्टी कलर भी मिल जाते हैं वॉलपेपर के हिसाब से। और गाइस यदि आपको अप्लाई करना है आइकन में ये वाला कलर तो वो भी आप कर सकते हैं। अप्लाई कलर टू आइकन वाला ऑप्शन है, इसे आप इनेबल कर लेना। अब आप देखेंगे आपके जो आइकन का कलर है वो भी ग्रीन कलर देखने को मिल जाएगा। मतलब आपका जो ग्रीन है ऊपर साइड में यू आई का कलर, उसी प्रकार के आपके जो कलर है ये आइकन के वो भी हो जाएंगे। बाकी हम इसे बंद कर लेते हैं अभी और एक स्टेप बैक आते हैं लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर में। तो आपको यहाँ पर मिलेगा लॉक स्क्रीन सेटिंग, इसमें क्लिक करना।
और ऊपर साइड में आपको कस्टम लॉक स्क्रीन मिल जाता है। आप ना यहाँ पर से कस्टम कर सकते हैं। देखो इस तरह का ये जो आपका लॉक है वो आपका साइज भी चेंज कर सकते हैं आप इस तरह से, या फिर इनका कलर आपको चेंज करना है वो आप कलर चेंज कर सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर जो आपको शॉर्टकट देखने को मिल रही है ये शॉर्टकट आप अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं, जो भी आपको रखना है। जैसे कि हमने कैमरा रख लिया तो वो कैमरा यहाँ पर आ जाएगा। अब अगले फीचर्स की बात करें तो फिर से फोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पे आना है और आपको यहाँ पर मिलती है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। ये देखो इतनी सारी नोटिफिकेशन हिस्ट्री में ये ऐड हुई है, स्टोर है, और ये ट्वेंटी फोर आवर्स तक देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप इसे एक बार चालू बस कर लेना। अब ये क्या काम करता है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर से कोई नोटिफिकेशन आई और आपने ऐसे स्वाइप कर दिया तो वो नोटिफिकेशन यहाँ पर स्टोर हो जाती है। या फिर आपको किसी ने Whatsapp में मैसेज किया और कुछ टाइम के बाद में डिलीट एवरीवन कर दिया और आपने सीन नहीं कर पाया था Whatsapp की मैसेज, तो वो डिलीट वाली मैसेज भी यहाँ पर मिल जाएगी हिस्ट्री में, आप आके देख सकते हैं। नेक्स्ट गाइस, अब आपको ना फिर से फोन की सेटिंग में जाना है अगले फीचर्स के लिए और यहाँ पर शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पे आ जाना। यहाँ पर आपको मिलता है ये स्मार्ट मोशन वाला ऑप्शन, इसमें स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ पर क्लिक करना। अब आपको देखो दो ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ये वाले डुअल टैप टू बैक और dual tap to turn off वाला। इन दोनों ऑप्शन को चालू करने के बाद में आप होम स्क्रीन में आएंगे और ऐसा डबल टैप करेंगे तो आपका जो फोन है ना वो बंद हो जाएगा। डबल टैप करने से आपका फोन चालू हो जाएगा, आपको पावर बटन प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप डबल टैप करो फोन बंद और डबल टैप करेंगे तो फोन चालू। तो ये सेटिंग आप चालू कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन को चालू कर लेना। इसके बाद में आपको ये राइज टू बैक वाला भी ऑप्शन मिल जाता है। आपका फोन बंद है यहाँ पर रखा हुआ कहीं पर और आप ऐसा उठाएंगे ना तो आपका जो फोन है ऑटोमेटिकली चालू हो जाता है, आपको ये पावर बटन प्रेस करने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। तो एक बार ये वाले ऑप्शन को भी चालू जरूर से कर लेना। बाकी हम एक स्टेप बैक आते हैं अगले फीचर्स के लिए। यहाँ पर आपको स्मार्ट कॉलिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है स्मार्ट मोशन के अंदर में, तो इसमें क्लिक कर लेना। अब यहाँ पर देखो सबसे ऊपर साइड में स्मार्ट कॉल वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे चालू कर लेना। अब इसके बाद में आप जैसे कि डायलर पे आए और आपने कोई कॉन्टेक्ट यहाँ से चूज किया और अब अपने फोन को ना आप कान के पास में लेके चले जाएंगे तो उसको फोन लग जाएगा, मतलब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टच करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके नीचे हम आपको स्मार्ट आंसर मिल जाता है, इसे भी चालू कर लेना। अब आप होम स्क्रीन में है या फिर आपका फोन बंद है और आपकी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है, आपको ऐसा पिकअप नहीं करना है, डायरेक्टली अपने फोन को उठाना है और कान के पास में लेके चले जाना है। इससे आपका ना फोन ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाएगा, आपको टच करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर आके इन दोनों ऑप्शन को चालू कर सकते हैं आप। और यहाँ पर आपको ना flip to mute incoming call वाला ऑप्शन मिल जाता है, ये देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन, तो आप इसे भी चालू कर लेना। अब जैसे कि इनकमिंग कॉल आ रही है और आपको कोई नंबर देखा आपने और वो नंबर आपको पिकअप नहीं करना है तो ऐसा लो और अपने फोन को ऐसा पलट के रख दो, इससे आपकी इनकमिंग कॉल ना म्यूट हो जाएगी। अब हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं गाइस और यहाँ पर आपको मिलता है shake to turn on flash light वाला ऑप्शन, इसे भी चालू कर लेना। और आप होम स्क्रीन में हैं गाइस और इस तरह से ऐसा सेक करते हैं तो आपकी जो फ्लैश लाइट है वो चालू हो जाती है। देख सकते हैं हमारी फ्लैश लाइट चालू हो चुकी है। अभी हम फ्लैश लाइट बंद कर लेते हैं। तो ये वाले जो सेटिंग है गाइस इसे भी आप चालू कर सकते हैं। ये आपको सारी सेटिंग शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के अंदर में मिल जाती हैं स्मार्ट मोशन के अंदर में।
नेक्स्ट फिर से आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है, एक्सेसिबिलिटी में जाना है और यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि ये वाला ऑप्शन मिलेगा आपको क्विक एक्शन वाला, इसमें क्लिक कर लेना क्विक एक्शन में। अब यहाँ से आपको रिकॉर्डिंग करना है जल्दी से किसी की इमरजेंसी में, तो आप यहाँ पर ये रिकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। अब आपका फ़ोन बंद रहेगा और ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है ना, इसे आपको ऐसा प्रेस करके ऐसा छोड़ देना है, इससे आपका ना जो रिकॉर्डर है वो चालू हो जाएगा। ऊपर साइड में देख सकते हैं ये साइन आ चुका है और मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ। ये देखो छह सेकंड हमारी रिकॉर्डिंग हो भी गई, मतलब रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो आप इसी तरह से ना कोई भी काम करा सकते हैं ये क्विक एक्शन से। जैसे कि आपको यहाँ पर से कोई ऐप भी ओपन कराना है तो वो भी आप करा सकते हैं। जैसे कि जल्दी से आपको कैलकुलेटर करना है, कैलकुलेट ओपन करना है, वो भी आप कर सकते हैं, इसमें सेट कर लेना। इसके बाद में आपका फोन बंद रहेगा तो ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है ना, इसे आप ऐसा प्रेस करना और ऐसा छोड़ देना। इसके बाद में आपका जो कैलकुलेटर है वो ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं। तो इसमें आप कोई भी एप्लीकेशन लगा सकते हैं गाइस, मतलब सेट कर सकते हैं क्विक एक्शन में। अभी हम बैक आ जाते हैं एक्सेसिबिलिटी में और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाता है face beauty for video call वाला ऑप्शन, इसमें आप क्लिक करना और इसे आप चालू कर लेना। चालू करने के बाद में देखो आप Whatsapp में, फेसबुक में, कहीं पर भी वीडियो कॉलिंग में बात करेंगे तो आपका चेहरा बिल्कुल ब्यूटीफुल दिखने वाला है वीडियो कॉल के अंदर में, तो आप इसे भी ट्राई करके देख सकते हैं। नेक्स्ट गाइस अब आपको फिर से फोन की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाता है अल्ट्रा गेम मोड, नीचे आना और यहाँ पर आपको मिलेगा अल्ट्रा गेम मोड, इसे क्लिक कर लेना। अब यहाँ पर देखो जैसे कि एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पर से ये, अब मैं इसे ओपन करूंगा ना तो यहाँ पर देखेंगे एक एनिमेशन आएगा। जो हमारा गेम मोड है वो ऑन होता है तो एक एनिमेशन आता है, इस तरह से देख सकते हैं। साइड से असिस्टेंट भी निकाल सकते हैं, जिसमें कि आप ये बैकग्राउंड में कॉल रख सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं, कॉल को रिजेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर आपको मोशन कंट्रोलर मिल जाता है। यहाँ पर आप बूस्ट करना चाहते हैं परफॉर्मेंस गेम के अंदर में, वो आप सारा कुछ कर सकते हैं, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। बाकी आप सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर फोर डी गेमिंग वाइब्रेशन मिल जाता है, यहाँ पर व्यू एनहेंसमेंट मिल जाता है। तो आप ये जो अल्ट्रा गेम मोड है ना, इसे भी ट्राई करके देख लेना, सेटिंग के अंदर में ये मिल जाएगा। नेक्स्ट गाइस आपको यहाँ पर इस तरह से करना है, कंट्रोल पैनल निकालना है और आपको यहाँ पर मिल जाएगा एस कैप्चर। एस कैप्चर से आप अलग अलग स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप पर्टिकुलर स्क्रीन की जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती है इतनी, वो भी आप कर सकते हैं, या एस कैप्चर में फनी वाले जो स्क्रीन शॉट हैं इसमें इस तरह से करना है और ये स्क्रीन शॉट निकल जाएगी, इसे आपको एडिट करना है वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ना जो एस कैप्चर वाला ऑप्शन है इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, इसे आप एक बार ट्राई जरूर से कर लेना। अब गाइस आपको ये जो कैमरे में लाइट देखने को मिल रही है, ये कैमरे के अंदर में इसे आप कैसे लगाएंगे मैं आपको बता देता हूँ। बट आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। अब मैं आपको बताता हूँ इसे आप कैसे अप्लाई करेंगे। इसके लिए ना गाइस आपको एक ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम रिंग रिंग एप्लीकेशन है। क्रोम ब्राउजर में जाना और आप इसे डाउनलोड कर लेना। इसके बाद में सारा कुछ सेट कर लेना। इसका कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो कलर वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं। और फिर आप ये सारा कुछ सेट करने के बाद में आप कैमरा ओपन करेंगे तो ये यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो कि आपकी मर्जी है इसे आप लगाना चाहते हैं या नहीं लगाना चाहते हैं। तो I hope कि आज वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और यहाँ पर एंड स्क्रीन में इसी से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे, इसे भी जरूर देखना। Thanks for watching this video.